सप्ताह तीन, चौथा दिन, दिनांक 18 अगस्त 2022। इसमें कक्षा एक के लिए हिंदी के जो कालांश दिए गए हैं उसमें सबसे पहले है दोस्तों की अच्छी आदतों पर बातचीत करना। इसमें तैयारी और सामग्री है कागज़ की गेंद। शिक्षक के लिए मुख्य बात है कि बच्चों को गतिविधि में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करें। गतिविधि की शुरुआत किसी कविता, बालगीत, कहानी या खेल गतिविधि से करें। बच्चों को बताएँ कि इस गतिविधि में सभी बच्चे अपने किसी एक दोस्त की बात सभी को बताएँगे। यह भी बताएँ कि कागज़ की गेंद उस बच्चे के हाथ में रहेगी जो बच्चा किसी दोस्त के बारे में अच्छी बात बता रहा है, फिर वो किसी भी दूसरे की बच्चे की तरफ फेंक देगा और उस बच्चे को अपने किसी दोस्त की अच्छी बातों को साझा करना होगा। इसके लिए सबसे पहले आप सभी बच्चों के बारे में कुछ अच्छी बातें करें, जैसे मुझे आप लोगों के बारे में यह एक बात अच्छी लगती है कि आप सब समय से स्कूल आते हैं या आप सब समय से काम पूरा करते हैं। इस तरह की बातें उनसे करें। यह बातचीत तब तक चलेगी जब तक सभी बच्चों को अपनी बात कहने का मौका नहीं मिल जाता। आप इस बात का विशेष ध्यान रखें कि इस गतिविधि में अगर किसी या कुछ बच्चों के बारे में बातचीत नहीं हुई है तो अंत में उनके बारे में अवश्य बातचीत करें। लिखने के लिए जिन बच्चों को कार्य में परेशानी हो रही है उनकी पहचान करें, उनसे बातचीत करें और शिक्षक देखें कि सभी बच्चे गतिविधि में प्रतिभाग करें। दूसरा कालांश है डिकोडिंग, यानी वाक्यों में शब्दों को पहचानना। इसके लिए आधारशिला क्रियान्वयन संदर्शिका में मनीराम नामक कविता की आवश्यकता होगी। शिक्षक के लिए मुख्य बात है कि वह सुनिश्चित करें सभी बच्चे गतिविधि में प्रतिभाग करें, कक्षा का माहौल रोचक बनाए रखें। कालांश की शुरुआत शब्दावली विकास के लिए कालांश की शुरुआत आप चलने फिरने उठने बैठने से संबंधित किसी खेल गतिविधि से करें। इसके लिए पाँच से सात मिनट का समय दें। बच्चों को कविता दिखाते हुए कविता की लाइनों के प्रत्येक शब्दों पर उंगली रखते हुए कविता का वाचन करवाएँ। अब बच्चों में किसी एक वाक्य में आए हुए शब्दों के बारे में पूछें, जैसे कविता की पहली लाइन में कितने शब्द हैं, पहला और अंतिम शब्द कौन सा है। इसी प्रकार से आप तीन चार और छोटी छोटी कविताएँ आधारशिला क्रियान्वयन संदर्शिका कक्षा एक पाठ पच्चीस से ले सकते हैं। आप इन कविताओं में से एक एक कर कुछ शब्द बोलें और बच्चों को कविता की लाइनों में उन्हें खोजकर पढ़ने के लिए कहें। सभी बच्चे कार्यपुस्तिका के पाठ 16 पर कार्य करेंगे और आवश्यकता अनुसार शिक्षक उनकी सहायता करें। शिक्षक देखें कि सभी बच्चे कार्यपुस्तिका का कार्य पूरा करें, यदि नहीं कर पा रहे हैं तो उनकी मदद करें।
बच्चों, आज हमारी कविता का नाम है मनीराम। इतने से मनीराम, इतनी लंबी मूछ, सटक चले मनीराम, मटक चली मूछ। जितने बड़े मनीराम, उनसे बड़ी मूछ। लटक चले मनीराम, चटक चली मूछ। तीसरा कालांश है साझा पठन और पढ़ने का अभिनय। इसमें बिग बुक से पठन होगा। बिग बुक चिड़िया पठन के लिए शब्दों का चयन करके रखना है। शिक्षक बच्चों को अपनी भाषा में अपनी बात कहने के भरपूर मौके दें। अधिक से अधिक बच्चों को पूछे गए प्रश्नों का उत्तर देने के लिए प्रोत्साहित करें। कालांश की शुरुआत छोटी कविता से करें, उनको सहज करें। पिछले दिन हुई चर्चा का दोहराव कुछ प्रश्नों को पूछ कर करें। फिर बच्चों को आपके साथ साझा पठन करने के लिए कहें। पढ़ने के दौरान आप उन जगह पर रुकें जहां बच्चे कहानी या चित्रों के आधार पर खुद से कुछ शब्द जोड़ सकें। इस प्रक्रिया को दो तीन बार दोहराएं। आप बच्चों से कहानी पर बातचीत करें और कुछ नए खुले छोर के प्रश्न पूछें। जिन कठिन शब्दों पर आपने पिछले दिन कार्य किया था, उन पर आप फिर से बात कर सकते हैं। कुछ नए बच्चों को इन शब्दों से वाक्य बनाने का मौका दें। बाद में कक्षा के पाँच छः बच्चों को बुलाकर बिग बुक पढ़ने को कहें। यहाँ उद्देश्य बच्चों द्वारा बिग बुक को सही सही पढ़ना नहीं, बल्कि प्रिंट को समझ पाना है। किताब को सही तरह से पलटना, बाएं से दाएं पढ़ने की नकल करना, बच्चे अपने मन से कुछ भी पढ़ सकते हैं, आप उन्हें टोके नहीं। आखिर में चार्ट पेपर पर लिखे हुए शब्दों को बच्चों से पढ़ने को कहें। शिक्षक देखें कि सभी बच्चे साझा पठन में इस हिस्सा लें, यानी कि प्रतिभाग करें। तो ये थे हिंदी के तीनों कालांश। अब वो कार्यपुस्तिका का पेज देख लेते हैं, जो कि दूसरे कालांश में बच्चों से करवाना है। चौथे दिन कार्यपुस्तिका में पाठ सोलह करना है। पहली एक्सरसाइज है किस वस्तु का प्रयोग किसमें, सोचें और मिलान करें। जैसे कि एक उदाहरण दिया है कि साबुन नहाने के काम आता है, तो जो बच्चा नहा रहा है उससे मिलान किया है। इसी तरह अन्य कॉलम्स के भी मिलान करने हैं। दूसरी एक्सरसाइज है कि बिंदुओं को मिलाना है। आम और बॉल का चित्र बना है, बच्चे बिंदुओं को मिलाएंगे। और इस तरह दो एक्सरसाइज बच्चे करेंगे कार्यपुस्तिका के पाठ सोलह से। गणित में पहला कालांश में अभ्यास गतिविधि चार करेंगे तीसरे सप्ताह में। रस्सी कूद, इसका उद्देश्य है बच्चे रस्सी कूद कर संख्या गिने और कम ज़्यादा बता पाए। इसके लिए तैयारी होगी कि इस गतिविधि को करने के लिए थोड़ी खुली जगह चाहिए कि बच्चे रस्सी कूद सकें।
संसाधन में एक रस्सी चाहिए होगी कूदने के लिए, जंपिंग रोप। गतिविधि के चरण, सभी बच्चों को एक जगह बैठने को कहें, एक बच्चे को बुलाकर रस्सी कूदने को कहें। बाकी बच्चे गिनते रहेंगे कि कितने रस्सी कूदे उस बच्चे ने। शिक्षक बच्चों को गिनने में मदद करेंगे। अंत में बच्चे रस्सी कूदने की कुल संख्या बताएँगे। इस तरीके से अगला बच्चा भी आएगा और रस्सी कूदेगा। इस प्रक्रिया को कई बार करिए ताकि हर बच्चे को मौका मिले। फिर बच्चों से पूछें किसने सबसे ज़्यादा रस्सी कूद की और किसने कम की। तो ये था गणित का पहला कालांश। अब कार्यपुस्तिका का पेज देख लेते हैं।
गणित के दूसरे कालांश में अभ्यास पत्रक करवाना है। तो सप्ताह तीन के लिए जो चौथे दिन का अभ्यास पत्रक है, वो इस पिक्चर में आप देख सकते हैं। अभ्यास चार, पहली एक्सरसाइज रेखा खींचे और दूसरी एक्सरसाइज भी है रेखाएँ खींचे। बच्चों को रेखाएँ और गणित के अंतिम कालांश में पहले कालांश में की गई गतिविधि को दोहराना है। तो इस प्रकार ये थे हिंदी और गणित के तीनों कालांश कक्षा एक के लिए। कल जन्माष्टमी का अवकाश है, फिर मिलती हूँ आपसे शनिवार के कार्य के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।